नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे lycopodium से जुड़ी पांच मिस्टेक्स के बारे में जो आप लोग करते हैं जिससे lycopodium से आपको बेनिफिट्स नहीं मिलते। ये वीडियो उन पेशेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी होती है जिनको होम्योपैथी पर ट्रस्ट है, जो सेल्फ मेडिकेशन में कुछ दवाइयाँ ले लेते हैं लेकिन रिजल्ट्स नहीं मिलते तो कहते हैं कि भैया होम्योपैथी बेकार है, काम नहीं करती। तो अगर आप ए वाली जो मैं वीडियोज़ बनाता हूँ ना, फाइव मिस्टेक वाली वीडियोज़, उनको ध्यान से सुनेंगे तो फिर सेल्फ मेडिकेशन में ली गई दवाइयाँ अचूक तरह से काम करेंगी, रिजल्ट्स आपको ज़रूर मिलेंगे। तो रिक्वेस्ट है, समझदार बने, वीडियो को प्लीज़ पूरा देखें। सबसे पहले तो आप सभी का thank you कि आपने मेरी जो पास्ट वीडियो थी lycopodium की उसको आपने बहुत सराहा, बहुत प्यार दिया। उस वीडियो में मैंने बहुत डिटेल इन्फॉर्मेशन दी है कि इस दवाई को कब और कौन-कौन से सिम्टम्स पर यूज़ करना है। उस वीडियो का जो लिंक है वो मैंने आई बटन पे छोड़ा है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो पहली मिस्टेक जो आप लोग यहाँ पर करते हैं वो ये कि भाई lycopodium आप नहीं जानते किस पेशेंट को सूट करेगी। देखिए समझिए, lycopodium उन मरीजों को ज़्यादा सूट करती है जो कि इंटेलेक्चुअली बहुत अच्छे हैं, यानी समझदार हैं, जिनको तर्क वितर्क के बारे में अच्छे से पता है, जो कभी भी एकदम से भेड़ चाल में नहीं चलते। लेकिन अब किसी भी कंप्लेंट्स की वजह से उनके शरीर में कुछ बीमारियां पैदा हो गई हैं और वो धीरे धीरे करके गिरते चले जा रहे हैं, यानी कुछ एक ऐसी डिजीज़ उनको हुई है जो कि स्लोली ग्रेजुअली डेवलपिंग है, जिसकी वजह से उनके अंदर अब शरीर में धीरे धीरे करके वीकनेस आती चली जा रही है। जो ऐसे पेशेंट्स होते हैं उनकी बॉडीज़ नॉर्मली देखा जाता है कि upper part of the body जो है वो तो नॉर्मल सी है या हल्की फुल्की इमेशिएटेड है, पर जो lower part of the body है ना वो आपका थोड़ा इमेशिएटेड है, बड़ा साइज का साइज बड़ा है। तो जो बॉडी टाइप है वो बेसिकली उनका पीच शेप का बॉडी टाइप होता है, जिसको जिन पेशेंट्स को ये lycopodium नाम की दवा बहुत अच्छे से सूट करती है। एक बहुत ज़रूरी बात जो आपको समझनी पड़ेगी वो ये कि lycopodium की जो कंप्लेंट्स है ना वो बेसिकली राइट हैंड साइड को ज़्यादा इफेक्ट करती हैं। शाम को चार बजे से लेके आठ बजे की जो तकलीफ, जो टाइम पीरियड है वो lycopodium के पेशेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा तकलीफदायक होता है। मैक्सिमम कंप्लेंट्स उनको उसी समय पर शुरू होती हैं या उसमें परेशान करती हैं। जो सिम्टम्स हैं पेशेंट के वो बेसिकली राइट टू लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करते हैं, यानी अगर आपको दर्द होगा तो राइट साइड में होगा, तकलीफें होंगी, गैस बनेगी, कोई भी दिक्कत होगी राइट साइड में बनेगी, और फिर हो सकता है वो धीरे धीरे करके तकलीफें आपकी लेफ्ट साइड की तरफ को शिफ्ट होती हुई चली जाएँ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर समझना कि जो भी बीमारी पेशेंट को है जिसमें मरीजों के लिए lycopodium इंडिकेटेड आ रही है, वहाँ पर जो प्रोग्रेस ऑफ डिजीज़ है ना वो बहुत स्लो है, यानी धीरे धीरे करके बढ़ती जा रही है बीमारी, और रेस्पाइट की जितना भी आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं वो पेशेंट रिकवर नहीं हो रहा है, धीरे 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 करके वो बीमार होता चला जा रहा है।
ध्यान से समझिए कि lycopodium का जो पेशेंट है उनको गर्म चीज़ों से तकलीफ़ें होती हैं, लेकिन जब पेट संबंधी बीमारियां होती हैं तो उन्हीं गर्म चीज़ों से मरीज़ को फ़ायदा आता है। lycopodium के पेशेंट को ठंडक में बड़ा अच्छा लगता है। अपने शरीर को उघाड़ने के बाद, यानी कोई चीज़ अगर ओढ़ रखी है तो उसे अगर हटा देते हैं, अनकवर कर लेते हैं, तो उसके बाद lycopodium के पेशेंट को बहुत ही अच्छा महसूस होता है। अब बात करते हैं यहाँ पर दूसरी मिस्टेक के बारे में, जो कि है Sphere of action. अब देखिए, lycopodium एक बहुत ज़्यादा डीप एक्टिंग दवा है, आप सभी जानते हैं, लेकिन कुछ पर्टिकुलर ऑर्गन्स, कुछ पर्टिकुलर बीमारियों पे इसका जो रोल है वो बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप उनके ऊपर इसे इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा रिजल्ट मिलेंगे। वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, ध्यान से समझिए। lycopodium के मरीज़ को अगर आपको ठीक करना है या किसी बीमारी में lycopodium इंडिकेटेड है तो वहाँ पर पेट संबंधी बीमारी या पेशाब संबंधी, यूरिन संबंधी कोई ना कोई प्रॉब्लम या किडनी संबंधी कोई ना कोई कंप्लेंट होनी चाहिए। कुछ पर्टिकुलर ऑर्गन्स पर lycopodium बहुत अच्छा काम करती है, खासकर हमारा स्टमक, हमारा लिवर, हमारे इंटेस्टाइन, हमारे किडनीज, हमारा गॉल ब्लैडर, इन सारे ऑर्गन्स के ऊपर lycopodium एक बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। और इनके अगर फंक्शंस धीरे-धीरे करके वीक होने लग जाएं या धीरे-धीरे करके प्रोग्रेसिव डिजीज़ कोई ऐसी हो जाए जिसमें कि मरीज़ गिरता चला जा रहा है, तो यहाँ पर lycopodium इन सभी ऑर्गन्स की कंप्लेंट, चाहे वो नॉर्मल एक पॉलिप से शुरू होकर कैंसर ही क्यों ना हो गई हो, वहाँ पर lycopodium इंडिकेटेड आए तो ज़रूर दीजिए, हमेशा फ़ायदा करेगी। कुछ बीमारियां हैं जिसमें lycopodium बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जैसे कि जर्ड यानी गैस्ट्राइटिस, उसके अलावा एसिडिटी जो पेशेंट को होती है लोअर पार्ट में, या फिर पेट फूलने की शिकायत यानी ब्लोटिंग ऑफ एब्डोमेन, उसके बाद माल एब्जॉर्प्शन, जब खाना खाएं और खाना पच ना रहा हो तो ऐसी कंप्लेंट्स में lycopodium एक बहुत इंपॉर्टेंट दवाई है। उसके अलावा इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो, क्रॉन्स डिजीज़ हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो, तो ऐसी कंप्लेंट्स में भी lycopodium एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। किडनी की परेशानियां, चाहे वो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो, पाइलोनेफ्राइटिस हो, या फिर सी के डी या ए के डी यानी क्रॉनिक किडनी डिजीज़ या एक्यूट किडनी डिजीज़ क्यों ना हो, अगर lycopodium इस तरह से इंडिकेटेड है तो हमेशा आपको ऐसे केसेस में फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। इसके अलावा अगर आप बात कर लेते हैं बॉडी में अदर ऑर्गन्स के बारे में, तो देखिए लिवर की एक स्पेशलाइज्ड रेमेडी है lycopodium. तो लिवर और गॉल ब्लैडर संबंधी अगर परेशानियां आपको मिलें और अगर आपको सिम्टम lycopodium से मैच मिले तो यहाँ पर lycopodium आपके पेशेंट की मदद पूरी तरह से कर सकती है। देखिए जो तीसरी मिस्टेक हम लोग यहाँ पर करते हैं वो ये कि हम नहीं जानते कि हमें lycopodium कौन सी दवाइयों के संग में नहीं लेनी चाहिए। तो यहाँ पर समझिए कि कॉफिया, कॉस्टिकम और कैमोमिला, इसके अलावा ग्रेफाइटिस, ये जो चार दवाइयां हैं ना, इन दवाइयों के संग में आपको lycopodium इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। ये इन दवाइयों की, इसलिए lycopodium की एंटीडोट्स हैं। अगर आप lycopodium यूज़ करते हैं तो रिजल्ट आपको नहीं मिलेंगे या जितना फ़ायदा हुआ होगा वो वहीं का वहीं रुक जाएगा। जो यहाँ पर चौथी मिस्टेक लोग करते हैं वो ये कि lycopodium और पल्सेटिला के बीच का जो ब्यूटीफुल रिलेशनशिप है वो नहीं जानते। देखिए, पल्सेटिला एक बहुत सेंसिटिव काइंड ऑफ रेमेडी है, बहुत फीमेल्स में अच्छे से दी जाती है, बहुत सारी कंप्लेंट्स में दी जाती है। ये भी एक डीप एक्टिंग रेमेडी है। कई बार ऐसा देखा गया है कि एक ही मरीज के अंदर lycopodium और पल्सेटिला दोनों आते हैं और कई बार डॉक्टर्स दोनों दवाइयाँ प्रिस्क्राइब भी कर देते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए, lycopodium और पल्सेटिला के बीच का रिलेशनशिप वैसा ही है जैसे ब्रायनिया और रस्टॉक्स के बीच का, कि जो पल्सेटिला है वो lycopodium की कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडी है, यानी आप उसके संग में दे सकते हैं। फॉलो वेल रेमेडी है, यानी उसके बाद भी दे सकते हैं, और Antidote भी है, यानी उसे Antidote भी कर देती है। तो यदि आपको lycopodium और पल्सेटिला को एक संग इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़े या डॉक्टर ने आपको प्रेस्क्राइब करी है, तो ध्यान रखिए कि lycopodium को हमेशा एक हायर पोटेंसी में यूज़ करेंगे और पल्सेटिला एक लोअर पोटेंसी में यूज़ करेंगे, नहीं तो बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप इस तरह से दोनों दवाइयों को इस्तेमाल करेंगे तो रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। तो या तो lycopodium इस्तेमाल करो या पल्सेटिला इस्तेमाल करो, लेकिन अगर दोनों यूज़ करनी पड़ रही है तो lycopodium एक हायर पोटेंसी में और पल्सेटिला एक लोअर पोटेंसी में। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं हम पांचवी मिस्टेक के बारे में, जो कि है dosage, Potency and Repetition. देखिए, lycopodium एक डीप एक्टिंग रेमेडी है, तो आपको समझना पड़ेगा कि जब भी आपको इसे यूज़ करना हो तो आप इसे ऐसी पोटेंसीज में यूज़ करें जो आप थोड़ा लंबे समय तक ले पाएँ, क्योंकि यहाँ पर जो पेशेंट है उसकी जो डिजीजेज हैं वो धीरे धीरे करके प्रोग्रेस करती हैं। तो अगर रिवर्सल करना है या इंप्रूवमेंट देना है तो थोड़ा लंबे समय तक lycopodium देनी पड़ेगी। तो कौन सी पोटेंसीज आप यूज़ कर सकते हैं? 30 potency and 200 potency. Self medication में 1M potency को इस्तेमाल करने के बारे में मैं बिल्कुल आपको सलाह नहीं दूंगा, इसे आपको नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि आप उसकी रिपीटिशन और Dosage को ठीक से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपको lycopodium 30 यूज़ करनी हो तो आप उसे मैक्सिमम दिन में दो बार के हिसाब से यूज़ करें। पाँच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालें और पेशेंट को डायरेक्टली पिला सकते हैं, या फिर बेहतर है कि आप उसे गोलियों में डालकर इस्तेमाल करेंगे तो चार गोली lycopodium की सुबह शाम के हिसाब से थर्टी पोटेंसी में आप लगभग 90 डेज तक रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पेशेंट में इंप्रूवमेंट सिम्टम वाइज अगर ये सारे सिम्टम्स मैच करते हैं तो आपके पेशेंट को इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। डिजीज़ रिवर्सल में lycopodium एक बेहतरीन दवा है। इसके बाद अगर आप 200 पोटेंसी के बारे में बात करते हैं तो ध्यान से समझ लीजिए कि 200 पोटेंसी अगर आप lycopodium की लॉन्ग स्टैंडिंग केसेस में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बेहतर है कि आप एक दिन छोड़कर यानी ऑल्टरनेट डे पे 200 पोटेंसी की सिंगल डोज अपने मरीज को दें। सिंगल डोज का मतलब हो गया पांच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर इस्तेमाल करें, या फिर गोलियों में यूज़ कर रहे हैं तो चार से पांच गोली मरीज को दे दें। तो अगर आप एक दिन छोड़कर रेगुलरली lycopodium को यूज़ कर रहे हैं। एज पर द सिम्टम्स अगर मैच करती है तो आप 90 दिन तक इसे इस तरह यूज़ करें, पर मैं रिक्वेस्ट करूंगा 200 पोटेंसी है तो पहले आप इसको एटलीस्ट 45 डेज़ यूज़ करिए। इंप्रूवमेंट आता है तो 90 डेज़ तक कंटिन्यू करिए, नहीं आता है तो डॉक्टर को दिखाइए, सलाह लीजिए, ताकि एक सही दवा आपके मरीज़ के लिए सेट हो पाए। अब अगर हम बात करेंगे वन एम पोटेंसी के बारे में या क्यू के बारे में, देखिए मैं क्यू के लिए कहूँगा क्यू इस्तेमाल ना करें, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो डॉक्टर के रिकमेंडेशन पर यूज़ होगा तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स आएंगे। सिक्स पोटेंसी के लिए भी मैं कहूँगा कि सिक्स पोटेंसी रेडिली अवेलेबल नहीं होती है, आपको मंगानी पड़ती है, तो थर्टी टू हंड्रेड एक बेटर पोटेंसीज हैं। वन एम बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, उसका रिपीटिशन बहुत ही कम होता है, तो लेट द डॉक्टर डिसाइड कि उन्हें यूज़ करनी है आपके लिए या नहीं। तो आई होप कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी है lycopodium के बारे में वो बड़ी एक्यूरेट है, टू द पॉइंट है, आपके फ़ायदे के लिए है। तो अगर आप इन सब बातों पर अमल करेंगे आपको lycopodium और होम्योपैथी से फ़ायदा ज़रूर होगा, आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि दवाइयाँ काम नहीं करती। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you and जय हिंद।